हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी जानते हैं अभी की कोविड 19 की सिचुएशन में हम प्रत्यक्ष रूप से महाविद्यालय में आकर टीचिंग लर्निंग शुरू नहीं कर सकते हैं और इसीलिए सेमेस्टर फाइव और सेमेस्टर थ्री के लिए ऑनलाइन क्लासेस या उसके पहले भी ई मटेरियल शेयर करना, स्टूडेंट्स के साथ टीचर्स का संपर्क होना, इस ऑनलाइन माध्यम से हम लगातार रोज़ मिल सके, इस विषय में ये एक नई सिस्टम हमारे महाविद्यालय की ओर से शुरू की गई है। आप सभी इस व्हाट्सएप ग्रुप में हैं, आपके अन्य भी कुछ फ्रेंड्स होंगे आपके सब्जेक्ट के जो इस ग्रुप में नहीं है, तो आप उन्हें शामिल करने में हमारा सहयोग करें। अभी ये जो हमने नई सिस्टम शुरू की है, इसमें जो टीचिंग लर्निंग होगा वो व्हाट्सएप ग्रुप के द्वारा ही आपसे उसका संपर्क किया जाएगा। ऑनलाइन माध्यम से टीचिंग करने की हम कोशिश करेंगे। एक बार इस पद्धति में हम सभी सहज हो जाए, उसके बाद ऑनलाइन क्लास भी हम लोग शुरू कर सकते हैं। अभी जो ई मटेरियल इस ग्रुप में आपको शेयर होगा उसमें वीडियो ट्यूटोरियल, ऑडियो फाइल्स या पीडीएफ में आपके नोट्स, आपके सिलेबस के या आपके असाइनमेंट्स, टेस्ट, फीडबैक, इतने तरीके से ये जो टीचिंग लर्निंग है ये लगभग हम अभी शुरू कर रहे हैं। कम से कम 30 अगस्त तक आपका जो हर एक विषय का सिलेबस है उसका कोई बहुत ज़्यादा रिगरस टीचिंग सिलेबस के यूनिट या उसमें जो विषय है उसके अनुसार शुरू नहीं होगा, क्योंकि अभी हम बच्चों को, स्टूडेंट्स को इस ग्रुप में जोड़ रहे हैं और सभी को हर रोज़ ये ई मटेरियल देखना, उसमें जो भी काम बताया गया है वो करना, इसकी जब तक आदत नहीं होती तब तक हम नहीं चाहते कि हम प्रॉपर टीचिंग शुरू करें, ताकि जो लोग उसके बाद अगर कुछ लोग उसमें जुड़ते हैं तो शायद वो उसे मिस कर देंगे। इसलिए 30 अगस्त तक हम पुराने सिलेबस की रिवीजन हो या कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हो या Bridge Course हो, इस माध्यम से हमारा टीचिंग जो है वो कंटिन्यू रखेंगे। सेमेस्टर फाइव का आपका साइकोलॉजी का जो सिलेबस है उसे शुरू करने से पहले कम से कम एक तीन दिन का Bridge Course मैंने प्लान किया है। हमने इसके पहले सेमेस्टर थ्री में भी स्टैटिस्टिक्स के लिए एक Bridge Course कंप्लीट किया हुआ है। आप सभी Bridge Course का फ़ायदा जानते हैं। हमारे पहले के सेमेस्टर में और अभी के सेमेस्टर के अभ्यासक्रम में काफ़ी फ़र्क होता है कई बार, तो उन दोनों अभ्यासक्रमों में एक लिंक बने, एक ब्रिज बने, इसमें ये कोर्स जो है हमें सहायता करेगा। कम से कम हम साढ़े तीन चार महीने के अंतराल के बाद अब अभ्यास शुरू कर रहे हैं, तो एक उसमें गति आने के लिए या उसमें हम हमारी थोड़ी सी एक रूटीन सेट हो, इसके लिए भी हमें इस Bridge Course की मदद होगी। आपका सेमेस्टर फाइव का मनोविज्ञान का जो सिलेबस है वो संगठनात्मक मनोविज्ञान पर आधारित है, तो हम इसके बारे में तो जानेंगे ही इस Bridge Course में, साथ ही आपके सिलेबस के बाहर भी इस शाखा से संबंधित कई सारे विषय हैं जो सिलेबस तैयार करते समय उसमें नहीं, नहीं रखे गए हैं। सिलेबस हमेशा छात्राओं की ग्रहण क्षमता उनकी समझने की विषय को समझने की उस समय की तैयारी और जो प्रमुख मुद्दे होते हैं अभ्यासक्रम के, उसके द्वारा अभ्यासक्रम बनाया जाता है, पर उसके बाहर भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो जान लेना कई बार ज़रूरी होता है। तो इस Bridge Course में हम वो भी कोशिश करेंगे कि सिलेबस के बाहर की भी कुछ चीज़ें हम जानने की कोशिश करें। सेमेस्टर फाइव का ये जो Bridge Course plan किया है, इसमें ये छः टॉपिक जो है जिस पर हम बात करेंगे। हम सबसे पहले इंडस्ट्रियल या Organisational Psychology अर्थात औद्योगिक तथा संगठनात्मक मनोविज्ञान, ये जो शाखा है इसका परिचय देखेंगे। इसका हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव अर्थात ऐतिहासिक परिदृश्य, अर्थात इस शाखा का विकास कैसे हुआ, कहाँ से हुआ, उसमें क्या-क्या बदलाव हुए, कौन सी विचारधाराएँ आई, क्या-क्या चैलेंजेस थे जो इस शाखा के शाखा में काम करने वाले जो भी मनोवैज्ञानिक थे उन्होंने पार की और किस प्रकार से इस विषय को आगे बढ़ाया, इसका उपयोग क्या है अभी औद्योगिक परिस्थिति में या समाज में भी, उसके बारे में भी हम जानेंगे। संस्था व्यक्ति से बनती है और व्यक्ति भी संस्था से अलग नहीं होता। जहाँ बहुत सारे लोग एक उद्देश्य को लेकर काम करते हैं उसी को हम संस्था कहते हैं। तो इंडिविजुअल इन the organisation, इस विषय में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे व्यक्ति संस्था का एक अटूट हिस्सा होता है और व्यक्ति अगर ठीक से काम कर पा रहा है तो ही संस्था भी काम करती है। साथ ही जिस संस्था में व्यक्ति काम कर रहा है उस संस्था से भी व्यक्ति की कुछ अपेक्षाएँ होती है, उसे कुछ सुविधाओं की आवश्यकता होती है, उसे सम्मान की आवश्यकता होती है। वो चाहे तो एक व्यक्ति चाहे तो अपनी संस्था को ऊपर ले जा सकता है या उसे नीचे भी ला सकता है। तो व्यक्ति की भूमिका कितनी अहम है संस्थात्मक रचना में, उसे हम देखने की कोशिश करेंगे। संगठनात्मक परिस्थिति में कौन सी मेजर प्रोसेसेस होती है या उसके कौन से विषय क्षेत्र हैं। जैसे व्यक्ति की व्यक्ति का संस्था में चयन होता है, फिर उसका प्रशिक्षण होता है। कई बार संस्था अगर कोई उत्पाद बनाती है तो उसका एडवर्टाइजिंग एक अलग फील्ड होता है। ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए किस प्रकार से प्रोडक्ट बनाया जाए, उसका पैकेजिंग कैसे हो, मार्केटिंग कैसे हो, ये भी एक अलग फील्ड है। काम करने वाला व्यक्ति पूरे संतोष के साथ काम कर पा रहा है कि नहीं, उसकी निजी समस्याएँ क्या है, वो किस प्रकार से वर्क लाइफ बैलेंस बना पा रहा है कि नहीं, उसका अपने कलीग्स के साथ या उसके जो भी सीनियर्स हैं उनके साथ तालमेल है या नहीं, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में तो नहीं है, उसे बहुत ज़्यादा सुविधाओं की कोई कमी तो नहीं है। ये भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो संगठनात्मक मनोविज्ञान में जिसका अभ्यास होता है। इन सारी प्रक्रियाओं के बारे में <clears throat> तो हम जानेंगे ही। साथ ही आज के परिदृश्य में इस शाखा में कौन-कौन से चैलेंजेस है, कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं, इसका इसकी भी हम बात करेंगे। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन के कारण जितने भी कामकाजी लोग हैं उनके कार्यशैली में मूलतः परिवर्तन हुआ है। बहुत सारे लोग या मैं कहूँगी लगभग सारे ही लोग वर्क फ्रॉम होम करने लगे हैं, जिससे कुछ सुविधाएँ बनती है लेकिन कुछ चुनौतियाँ भी होती हैं। घर से काम करना इतना आसान भी नहीं होता, जिसके कारण स्ट्रेस बढ़ रहा है।
स्पेस की कमी होती है, डिस्टर्बेंस ज़्यादा होता है, एक रूटीन होता है घर से बाहर निकलने का, बाहर आने का, तो उससे जो एक सामाजिकता बनती है वो भी ख़त्म हो गई है। तो नए नए चैलेंजेस इस प्रकार से कामकाजी लोगों के जीवन में और संस्था के जीवन में आते रहते हैं। आप सभी मनोविज्ञान की छात्राएँ हैं, तो अगर आप आगे चलकर इस शाखा में अपना करियर बनाना चाहते हैं, आप इंडस्ट्रियल साइकोलॉजिस्ट या ऑर्गेनाइजेशनल ट्रेनर करके अगर आप काम करना चाहते हैं, तो इस विषय में कौन कौन से करियर ऑप्शंस हैं, उसके लिए क्या आपको तैयारी करनी होगी, इस विषय में भी हम इस Bridge Course में जानकारी लेंगे। संगठनात्मक तथा औद्योगिक मनोविज्ञान का जो आपका सिलेबस है उसके बारे में हम जानेंगे। पहले यूनिट में हम संगठनात्मक मनोविज्ञान की शाखा का परिचय देखेंगे, उसके उद्देश्य समझने की कोशिश करेंगे। दूसरे यूनिट में कार्य संबंधी अभिवृत्ति में हम कार्य संतोष या कार्य समाधान के बारे में जानेंगे। व्यक्ति संस्था में जो भी काम करता है उसके विषय में अगर उसे संतोष है तभी वो खुशी से काम कर सकता है। अगर वो असंतुष्ट है अपने काम से तो उसका नकारात्मक परिणाम उस पर भी होता है, उसके काम पर भी होता है, संस्था पर भी होता है। इसलिए संस्थात्मक दृष्टि से कार्य समाधान एक बहुत अहम प्रक्रिया मानी जाती है। तीसरे यूनिट में हम कार्य प्रेरणा के बारे में जानेंगे। हमने मनोविज्ञान की जब मूलभूत प्रक्रियाएँ देखी थी तब हमने प्रेरणा के बारे में सीखा है। जैसे हमें भूख लगती है, प्यास लगती है, नींद आती है, इनके पीछे कोई ना कोई प्रेरणा होती है। वैसे ही व्यक्ति जब ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है तो उसके पीछे भी कई सारी प्रेरणाएँ होती हैं। कभी वो आर्थिक प्राप्ति के लिए काम करता है क्योंकि वो उसकी सबसे बड़ी ज़रूरत होती है। कभी वो आगे बढ़ने के लिए, समाज में अपना स्थान बनाने के लिए, या उसकी प्रशंसा हो, उसके काम की, काम को सम्मान मिले, इस विष, इस हेतु से प्रेरित होकर काम करता है। तो कई सारी प्रेरणाएँ व्यक्ति के काम के पीछे होती है। जब तक व्यक्ति प्रेरित होता है तब तक वो अच्छा काम करता है। तो इस अभिवृत्ति के बारे में भी हम तीसरे यूनिट में सीखेंगे। चौथे यूनिट में हम कार्य तनाव के बारे में सीखेंगे। काम की जगह पर बहुत सारे विषयों को लेकर तान तनाव हो सकता है। लोगों के साथ मेलजोल ना हो, काम का समय कम हो और काम बहुत ज़्यादा हो, घर की परेशानियाँ और काम की परेशानियों से अगर व्यक्ति जूझ रहा हो, जो आजकल की महानगरीय जीवन पद्धति है, बहुत ज़्यादा भीड़ है, आवाज़ है, शोरगुल है, सुकून नहीं है ज़िंदगी में, या इवन रिलेशनशिप्स से को लेकर अगर प्रॉब्लम है, तो हर एक चीज़ व्यक्ति के काम पर परिणाम करती है। काम की जगह पर भी अगर खुलापन नहीं है, व्यक्ति को अपने निर्णय लेने की आज़ादी नहीं है, सारे संसाधन उपलब्ध नहीं है, पर्याप्त कर्मचारी वर्ग नहीं है काम करने के लिए, या कम्युनिकेशन प्रॉपर नहीं है ऑर्गेनाइजेशन में, इनसिक्योरिटी है कि हमारी संस्था कंपनी काम करती रहेगी कि नहीं, मुझे सैलरी मिलती रहेगी कि नहीं। तो ऐसे बहुत सारे कारणों से कार्य तनाव भी बनता है। अब जब तक व्यक्ति तनाव में होता है वो अपना अच्छा काम नहीं दे पाता है, इसलिए कार्य तनाव को भी समझना, उसे दूर करना, उसका व्यवस्थापन करना बहुत अहम होता है। तो यूनिट चार में हम उसी के बारे में प्रैक्टिकल के सिलेबस में आपको चार प्रैक्टिकल है, चार साइकोलॉजिकल टेस्ट है और एक संस्था भेंट करनी है जिसका हवाल भी बनाना है। अभी Bridge Course के बाद हम जो सिलेबस शुरू करेंगे वो हम थियरी का सिलेबस से शुरू करेंगे। प्रैक्टिकल इस प्रकार की नई सिस्टम में हम कैसे ले पाएंगे, कैसे लेने हैं, संस्था भेंट कब करनी है, इस विषय में जो भी सूचनाएं हमें यूनिवर्सिटी की ओर से प्राप्त होंगी उसके पश्चात हम प्रैक्टिकल का सिलेबस शुरू करेंगे। अभी तो हम थियरी से ही आगे बढ़ेंगे। तो ये थी आपके सिलेबस के विषय में और हम जो Bridge Course शुरू कर रहे हैं उसके विषय में जानकारी। आप सभी के सहयोग से आशा करती हूँ कि इस नए सिस्टम में हम टीचिंग लर्निंग को बहुत अच्छे से आगे ले जा पाएंगे। अभी के लिए धन्यवाद। इसके बाद हमारी क्लास मंगलवार को है, तब उस दिन हम Bridge Course का पहला क्लास जो है वो शुरू करेंगे। Thank you.